अब तक हमने किस प्रकार के vegetative propagation के बारे में पढ़ा है? कटिंग और grafting, बिल्कुल सही। क्या आप जानते हैं कि grafting देखने में जितनी आसान लगती है उतनी है नहीं? यहाँ कई तरीके हैं जिनसे हम अलग-अलग प्लांट्स को ग्राफ्ट कर सकते हैं। हम ये सीख चुके हैं कि मेन प्लांट को स्टॉक कहते हैं, जबकि कटे हुए हिस्से को सायन कहते हैं। क्या आप जानते हैं कि किस हिस्से के पास बेहतर विशेषताएं होंगी? जाहिर है सायन के पास। हमें जो विशेषताएं चाहिए वो कटे हुए हिस्से जो कि सायन है उसमें होती हैं। यहाँ कई ऐसे तरीके हैं जिनसे हम स्टॉक और सायन को एक कर सकते हैं। grafting के दो मेन मेथड्स हैं, सायन grafting और बड grafting. सायन grafting में जरूरी नहीं कि स्टॉक पूरी तरह से एक बड़ा हुआ प्लांट हो, वो एक स्टंप या बिना किसी ब्रांचेस के एक स्टेम हो सकता है। दूसरी ओर आमतौर पर स्टॉक एक ऐसा प्लांट होता है जिसे पेस्ट्स और रोगों से कुछ नहीं होता है, क्योंकि ये न्यूट्रिशन का मेन सोर्स होता है। इसका एक बहुत अच्छा रूट सिस्टम होता है। सायन को स्टॉक के साथ कई तरीकों से ग्राफ्ट किया जा सकता है। पहले वाले को व्हिप या टंग grafting कहते हैं। क्या आप जानते हैं कि इस प्रोसेस में क्या होता है? सायन और स्टॉक दोनों ही समान डायमीटर के होते हैं। एक बार यह पता लग जाने के बाद स्टॉक के ऊपर के एंड और कटिंग के बेस के एंड को तिरछे तरीके से काटा जाता है। अब इन दोनों कटे हुए एंड्स को देखिए। क्या आपने कभी जिगसॉ पजल खेली है? क्या आपको याद आ रहा है कि कैसे एक टुकड़ा दूसरे में फिट होता है? इसी तरह से सायन का एक तिरछा एंड स्टॉक में बिल्कुल फिट बैठेगा। एक बार जैसे ही ये हो जाता है तो हम इन्हें एक कपड़े के टुकड़े के साथ मजबूती से बांध देंगे। कुछ ही दिनों में दोनों एक हो जाएंगे और एक सिंगल प्लांट की तरफ बढ़ने लगेंगे। सायन grafting के दूसरे मेथड को वेज grafting कहा जाता है। क्या आप जानते हैं कि एक वेज कैसे दिखता है? वो बिल्कुल उसी शेप का होता है जिसमें सायन कट किया जाता है। लेकिन स्टॉक का क्या? स्टॉक पर एक वी शेप की कटिंग की जाती है। इस वी शेप की कटिंग सायन के वेज को स्टॉक में फिट होने में मदद करती है। दोनों को बांधने का सेम प्रोसीजर दोहराया जाता है और प्लांट फिर एक होकर बढ़ने लग जाता है। यहाँ एक और मेथड है जिससे सायन grafting की जा सकती है। इस मेथड में स्टॉक का डायमीटर सायन के कई गुना ज्यादा बड़ा होता है। अब इस क्राउन को देखिए और सोचिए कि इस प्रकार की grafting इस क्राउन से कैसे मेल खाती है। स्टॉक इतना चौड़ा है कि कई सायंस इसके सर्कमफ्रेंस के चारों ओर रखे जा सकते हैं। लंबे वेजेस वी शेप्ड कट्स में फिट होंगे और उन्हें एक साथ बांधा जाएगा। लेकिन यहां इस प्लेन सरफेस के बारे में आपका क्या कहना है? खैर, स्टंप को सूखने से रोकने के लिए हम यहां grafting वैक्स लगा सकते हैं। ये टेक्निक्स अमेजिंग है, है ना? क्या आप जानते हैं कि इकोनॉमिक बेनिफिट्स के साथ ज्यादातर प्लांट्स इन मेथड से रिप्रोड्यूस किए जाते हैं?
ये टेक्निक्स बहुत ही असरदार हैं और ये कम समय में ज़्यादा प्लांट्स को मल्टीप्लाई करने में मदद करती हैं। और इन टेक्निक से प्लांट्स की न सिर्फ अच्छी क्वांटिटी मिलती है बल्कि अच्छी क्वालिटी भी मिलती है। आपको क्या लगता है कि बड grafting क्या है? जैसे कि नाम सुझाता है, सायन एक ब्रांच के बजाय एक बड होगा। बड grafting में स्टॉक पर एक टी शेप का कट किया जाता है। एक बार जैसे ही ये हो जाता है, बड को बीच में रख दिया जाता है और मजबूती से बांध दिया जाता है। आपको क्या लगता है कि कुछ दिनों में क्या होगा? बड बढ़ जाएगा और अपने टिश्यूज को स्टॉक प्लांट में फैला देगा और उनके साथ एक हो जाएगा। ये एकता एक न्यूट्रिशन प्राप्त करने में और बड को बढ़ने में मदद करेगी। जब प्लांट बढ़ जाएगा तो नए बड की विशेषताएं प्लांट में आ जाएंगी। इस प्रकार ये grafting का एक और सफल तरीका होगा। आप अपने बगीचे के प्लांट्स के साथ इनमें से कुछ टेक्निक्स को ट्राई क्यों नहीं करके देखते? हमें यकीन है कि ये बहुत ही अच्छा लर्निंग एक्सपीरियंस होगा। हमारे अगले लेसन में हम लेयरिंग के बारे में पढ़ेंगे, जो कि asexual reproduction का एक और इंटरेस्टिंग तरीका है।